हे दोस्तों, अगर आप Running Tips का वीडियो ढूंढते ढूंढते थक चुके हैं तो आप बिल्कुल सही जगह में आए हैं। आप किसी भी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा में अथवा फिजिकल के लिए Running Tips ढूंढ रहे हैं कि आप running कैसे पास करें, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह वीडियो के माध्यम से आप आसान ऐसे 5 ट्रिक्स जानेंगे जिससे आपका running, जिससे आपका स्टेमिना, जिससे आपका बॉडी स्टेमिना बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। और यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप किसी भी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा, पुलिस वगैरह में या Ssc gd वगैरह में, आर्मी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो पूरा देखिए बिना किसी स्किप के। वीडियो के अंत में आपको वीडियो निश्चित पसंद आएगी तो आप अवश्य लाइक कीजिएगा। तो हम लोग Running Tips के बारे में जो बहुत जानकारी लेने वाले हैं उस टिप्स को हम लोग चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो टिप्स है दोस्तों वह है, हम लोग समझने का प्रयास करते हैं कि यह टिप्स 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर वाले प्रतियोगिताओं जो परीक्षा देते हैं उनके लिए है। तो यह जो running है यह लॉन्ग डिस्टेंस है दोस्तों, तो यह Running Tips विशेष करके लॉन्ग डिस्टेंस वालों के लिए है। लॉन्ग डिस्टेंस को आप कैसे कवर करें, उसका टाइमिंग कैसे मैनेज करें, अंतिम 15 से 30 दिन में आपकी स्ट्रेटजी क्या हो, पूरा वीडियो के माध्यम से आप जानिएगा। तो सबसे पहला जो है दोस्तों कि वह है distance running विदाउट टाइमिंग। कहने का अर्थ यह है दोस्तों कि आप जो प्रैक्टिस कीजिएगा वह आपका प्रैक्टिस distance running का होना चाहिए। मतलब पूरा डिस्टेंस फुल नहीं तो कम से कम 5 किलोमीटर का अगर आप running का तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम 3 किलोमीटर का running होना चाहिए, या 10 किलोमीटर का कर रहे हैं तो 6 से 7 किलोमीटर का होना चाहिए विदाउट टाइमिंग। अर्थात आप एग्जाम का टाइमिंग को मैनेज करने का चक्कर में ना दौड़े। शुरू में जब प्रैक्टिस कर रहे हैं तो विदाउट टाइमिंग आपको बस वहां तक उतनी दूरी तक पहुंचना है। इसके लिए आपको क्या टाइमिंग लगेगा यह आपको मायने नहीं रखना चाहिए। यह स्ट्रेटजी आप अपनाएं। शुरुआती जब आप प्रयास करें तो आप केवल और केवल लक्ष्य तक पहुंचने का फोकस करें। लक्ष्य तक पहुंचने के लिए आपको जो भी समय लगे वह धीरे धीरे मैनेज होता है दोस्तों। तो पहला जो यही है कि distance running विदाउट टाइमिंग, बिना टाइमिंग को देखे आपको लंबा दूरी दौड़ना अत्यंत आवश्यक होगा, लंबा दूरी का प्रैक्टिस करना अत्यंत आवश्यक होगा। दूसरा है दोस्तों running एंड वॉकिंग। अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस में अगर आपको शुरुआती में दिक्कत हो रहा है, आप नहीं दौड़ पा रहे हैं, तो आप एक स्ट्रेटजी अपनाइए कि 5 मिनट हमको दौड़ना है, फिर 3 मिनट वॉकिंग करना है, लेकिन लगातार हमको एक लॉन्ग डिस्टेंस को कवर जरूर करना है। अर्थात running एंड वॉकिंग करना है दोस्तों। 3 मिनट का running, 2 मिनट का वॉकिंग, फिर 3 मिनट का running, फिर 2 मिनट का वॉकिंग, लेकिन आपको लक्ष्य तक पहुंचना बहुत ही जरूरी होगा। इस प्रकार जब आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो निश्चित रूप से आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा, एक मोटिवेशन मिलेगा कि आप प्रैक्टिस में आप एम तक पहुंच रहे हैं, और इससे आपका शारीरिक ऊर्जा भी बढ़ेगा दोस्तों और आपको कॉन्फिडेंट भी बढ़ेगा। तो running एंड वॉकिंग बहुत ही जरूरी है। यह दूसरा टिप्स हुआ। तीसरा टिप्स है दोस्तों स्ट्रेचिंग। अर्थात आपको running से पहले एवं running के बाद आपका शरीर बहुत सुस्त पड़ा रहता है, उसकी मांसपेशियां आपका तैयार नहीं रहता है, एक अजीब प्रकार से उसमें गांठ टाइप में रहता है, मतलब मांसपेशियों में खिंचाव रहता है। तो उसके लिए आप स्ट्रेचिंग अवश्य करें running से पहले। आप विशेष प्रकार के बहुत से एथलेटिक्स को दौड़ते हुए अवश्य ही देखे होंगे, तो उन लोग स्ट्रेचिंग करते रहता है दोस्तों। आप पैर हिलाइए, हाथ हिलाइए, स्ट्रेचिंग करते रहिए। स्ट्रेचिंग के बाद ही आप अपना दौड़ को कीजिए। के बाद चौथा नंबर है दोस्तों कि इंक्रीज डिस्टेंस, पुश योरसेल्फ। अर्थात जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो लॉन्ग डिस्टेंस का, तो धीरे धीरे आपको डिस्टेंस को इंक्रीज करना है और अपने आप को पुश देना, अपने आप को हमेशा पॉजिटिव माइंड में खड़ा करना है, पॉजिटिव माइंड आपका माइंडसेट बनाना है और आपको तैयारी विशेष प्रकार से इंक्रीज करना है। मतलब डेली का डेली 1-2 दिन में आपको बढ़ाते रहना, आपका प्रैक्टिस में जो किलोमीटर है वो आपको बढ़ाते रहना है। और हाँ दोस्तों, मनोबल तो हमेशा ही हाई रखना है। मनोबल हाई रख के आप दौड़िएगा तो ही आप सक्सेस होगा। मनोबल गिरा के ही आप जाइएगा फिर तो आपको बिल्कुल दौड़ने में मन नहीं लगेगा। नेक्स्ट है दोस्तों डाइट एंड रेस्ट। यह बहुत ही जरूरी है दोस्तों। आपका डाइट में running के लिए जो भी डाइट चाहिए, मैंने Bkgoogle में वीडियो ऑलरेडी बनाया है, आप जाके देख लें। डाइट बहुत ही जरूरी है कि क्या खाएं, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, प्रोटीन, समतुल्य डाइट अर्थात पोषाहार जिसको बोलते हैं, संतुलित पोषाहार, वह मिलना बहुत ही जरूरी है। साथ ही साथ रेस्ट। अब आपका नजदीक दौड़ है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप डेली दौड़ोगे, इससे आपका शरीर में केवल हरासमेंट होगा। आप सप्ताह में 4 से 5 दिन दौड़े, निश्चित रेगुलर दौड़े, बस यही आपके लिए काफी होगा। दोस्तों यह स्वर्णिम 5 टिप्स जो Bkgoogle ने आपको बताया बहुत ही लाभप्रद लगा होगा। अगर लाभप्रद लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को तो अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। जॉब रिलेटेड जितने भी क्वेरी है इस चैनल के माध्यम से दी जाती है, चाहे उसके लिए दौड़ हो, चाहे उसके लिए कैसे उसको अप्लाई करें, चाहे वह वैकेंसी कहाँ का हो, क्या अर्हता चाहिए, फिजिकल मेडिकल किसी भी प्रकार का दिक्कत होता है तो आपको किसी भी प्रकार का जॉब का जानकारी सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से मिलता है। तो इस चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। Thank you दोस्तों, thank you very much. जय हिंद।